इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे dream11 nature isles T10 के दोस्तों आज के होने वाले फर्स्ट मैच के बारे में। दोस्तों आज का फर्स्ट मैच टीवीएच और दोस्तों आईआरआर के बीच खेला जाएगा। ध्यान रखिएगा दोस्तों, यह मैच शाम के सात बजे से स्टार्ट होगा। बिल्कुल भी दोस्तों कंफ्यूज मत होइएगा, क्योंकि दोस्तों इससे पहले dream11 nature isles T10 का सभी मैच नौ बज के तीस मिनट से स्टार्ट हो रहा था, लेकिन दोस्तों आज के दिन यह मैच सात बजे से स्टार्ट होगा, ठीक ना। इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको इस मैच से रिलेटेड कॉम्बिनेशन प्रोवाइड कर रहा हूँ। साथ ही साथ दोस्तों आपको इस वीडियो में सभी प्लेयर का स्टैट्स जानने को मिलेगा। स्टैट्स दोस्तों आपको जानना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि दोस्तों स्टैट्स ही आपको हेल्प करता है कि कैसे दोस्तों आप खुद से टीम बना सकते हो आज के मैच में। स्मॉल लीग में दोस्तों आप कैसे टीम बनाओगे, ग्रैंड लीग में दोस्तों आप किस तरह से प्लेयर पे रिस्क ले सकते हो, कौन से प्लेयर का दोस्तों रिकॉर्ड उतना अच्छा नहीं है बट उनका सिलेक्शन परसेंटेज हाई है, तो कैसे दोस्तों आप उन्हें ड्रॉप कर सकते हो, सभी को दोस्तों आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। तो सभी दोस्त वीडियो को पूरा देखिएगा। साथ ही साथ दोस्तों वीडियो में आपको कहीं भी प्रॉब्लम आता भी है ना, तो नीचे दोस्तों आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हो, ठीक ना। बस एक चीज का ध्यान रखिएगा, इस मैच से रिलेटेड मेरा दोस्तों जो फाइनल कॉम्बिनेशन होगा वो दोस्तों मैं आपके साथ टेलीग्राम पे शेयर करूंगा, तो सभी दोस्त टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिएगा। इसका लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा, साथ ही साथ दोस्तों कॉमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कॉमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। जाइए दोस्तों टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइए। और यदि दोस्तों कोई भी चेंजेस होता है जो दोस्तों मैं आपको वीडियो में अभी कॉम्बिनेशन बताया हूं, तो दोस्तों जो मैं आपको फाइनल कॉम्बिनेशन टेलीग्राम पे प्रोवाइड करूंगा उसी के साथ दोस्तों आप कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना और दोस्तों विन करना। और साथ ही साथ दोस्तों यदि अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों नोटिफिकेशन का घंटी जरूर बजा दीजिएगा, जिससे दोस्तों आने वाले वीडियो का आपको ईजिली नोटिफिकेशन मिल जाएगा। क्योंकि दोस्तों हम लोग का जो नेक्स्ट वीडियो रहेगा वो दोस्तों इसी टूर्नामेंट का मैच नंबर आज के टू का रहने वाला है, जो दोस्तों सीआरडी और दोस्तों एसएस के बीच खेला जाएगा। बात करते हैं दोस्तों हम लोग टीवीएच और दोस्तों आईआरआर के मैच में कॉम्बिनेशन कैसे बनाएंगे। तो दोस्तों कॉम्बिनेशन जानने से पहले सबसे पहले दोस्तों हम लोग पिच के बारे में जान लेते हैं। तो दोस्तों आज का जो पिच रहेगा बैलेंस विकेट रहेगा। और साथ ही साथ दोस्तों ध्यान रखना, आप जो भी कॉम्बिनेशन बनाओगे फास्ट बॉलर को तो टीम में रखना ही है, लेकिन दोस्तों स्पिनर आपके कॉम्बिनेशन में होने चाहिए, बिकॉज दोस्तों ये जो पिच है दोस्तों स्पिनर को बहुत ज़्यादा हेल्प कर रही है। यहाँ पे दोस्तों स्पिनर का बॉल बहुत ज़्यादा टर्न खा रहा है और स्पेशली दोस्तों ऑफ स्पिनर, ठीक ना, लेग स्पिनर को दोस्तों उतना हेल्प नहीं है, लेकिन ऑफ स्पिनर दोस्तों इस विकेट पे 95% विकेट ले रहा है। एवरेज स्कोर का दोस्तों बात करें तो इस मैच का दोस्तों जो एवरेज स्कोर रहेगा वो दोस्तों 90 और दोस्तों 110 के बीच में रहेगा। अब चलिए दोस्तों हम लोग फोकस करते हैं इस मैच से रिलेटेड कॉम्बिनेशन पे। तो कॉम्बिनेशन दोस्तों हम लोग स्टार्ट करते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन से। विकेट कीपिंग सेक्शन में आइएगा दोस्तों, आपको फर्स्ट ऑप्शन मिलेंगे ब्यूटन। ब्यूटन दोस्तों अभी तक टी टेन में चौदह मैच खेले, जिसमें दोस्तों आपको बैटिंग से थ्री रन स्कोर किए। इस टूर्नामेंट में दोस्तों अभी तक दो मैच खेले, फर्स्ट मैच में सत्रह रन स्कोर किए थे और सेकेंड मैच में दोस्तों इकतीस रन स्कोर किए थे। ब्यूटन का रिसेंट परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छा रहा है। साथ ही साथ दोस्तों ऑल ओवर टी टेन का भी रिकॉर्ड देखो तो काफ़ी अच्छा है और ओपन बैटिंग करने आते हैं, इसलिए दोस्तों और भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो टीम में दोस्तों आप जरूर ट्राई कर सकते हो। नीचे आइएगा दोस्तों आर जेम्स का ऑप्शन मिलेगा, टीम से दोस्तों ड्रॉप कर देना because आपको सेवेंथ राउंड बैटिंग करने आते हैं, इन्हें दोस्तों बैटिंग करने का चांस ही नहीं मिलता है। और साथ ही साथ रिकॉर्ड भी कुछ खास नहीं है, अभी तक चौदह मैच खेले टी टेन में, जिसमें दोस्तों आपको मात्र नाइन्टी फोर रन ही स्कोर किए हैं। उससे बेहतर दोस्तों नाटरम बहुत ही शानदार ऑप्शन है दोस्तों, आप इन्हें कैप्टन बीसी भी कर सकते हो। अभी तक टी टेन में उन्नीस मैच खेले हैं, जिसमें आपको बैटिंग से पाँच सौ सत्रह रन स्कोर किए। इस टूर्नामेंट में दोस्तों अभी तक दो मैच खेले, फर्स्ट मैच में फोर्टी एट रन स्कोर किए और सेकेंड मैच में दोस्तों थर्टी वन रन स्कोर किए। That mean दोस्तों रिसेंट परफॉर्मेंस भी कमाल का रहा है, रिकॉर्ड भी बहुत अच्छा है और साथ ही साथ दोस्तों ये भी आपको ओपन बैटिंग करने आएंगे ब्यूटन के साथ, तो इन्हें भी दोस्तों आप स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में ट्राई कर सकते हो। बात करें दोस्तों हम लोग बैटिंग सेक्शन से, तो बैटिंग सेक्शन में आइएगा, फर्स्ट ऑप्शन आपको मिलेंगे जी पोपे। जी पोपे दोस्तों आपको ओपन बैटिंग करने आएंगे सभी मैच में। रिकॉर्ड का दोस्तों बात करें तो अभी तक टी टेन में देखो तो इकतालीस मैच खेले, जिसमें आपको बैटिंग से सिक्स हंड्रेड सिक्सटी नाइन रन score किए। साथ ही साथ दोस्तों इस टूर्नामेंट के फर्स्ट मैच में एक रन स्कोर किए थे, लेकिन दोस्तों सेकेंड मैच में आपको बैटिंग से सिक्सटी नाइन रन स्कोर किए और साथ ही साथ बॉलिंग से आपको तीन विकेट प्रोवाइड कर दिए थे। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट ऑप्शन है, आप इन्हें कैप्टन बीसी भी कर सकते हो स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में। दोस्तों आप नीचे आएगा, आपको दोस्तों एंसलम का ऑप्शन मिलेगा, चौदह मैच खेले दोस्तों अभी तक टी टेन में, जिसमें आपको बारह विकेट प्रोवाइड कर चुके हैं और कंप्लीट दोस्तों सत्रह ओवर बॉलिंग की है। देखो दोस्तों आप इन्हें ट्राई कर सकते हो, मैं ये नहीं बोलूंगा कि आप इन्हें सभी कॉम्बिनेशन में फिक्स करना, because आपको किसी किसी मैच में दोस्तों ये बॉलिंग नहीं करते हैं। जैसे दोस्तों देखो ना, इस टूर्नामेंट के फर्स्ट मैच में इन्होंने एक ओवर बॉलिंग किया था, विकेट नहीं मिला, और सेकेंड मैच में दोस्तों इन्होंने एक सिंगल ओवर भी बॉलिंग नहीं किया, तो आप इन्हें दोस्तों रोटेट कर सकते हो। नीचे आएगा दोस्तों जे दाऊद एक इंपॉर्टेंट ऑप्शन रहेंगे, because दोस्तों ऑफ स्पिनर बॉलर है और दोस्तों जैसा मैंने बताया था ये पिच दोस्तों ऑफ स्पिनर को बहुत ज़्यादा हेल्प करी है, बहुत ज़्यादा दोस्तों इन्हें टर्न मिल रहा है और इनका परफॉर्मेंस भी दोस्तों ठीक ठाक रहा है। इस टूर्नामेंट के फर्स्ट मैच में इन्होंने दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग किया था और दो विकेट मिल गया था। सेकेंड मैच में दोस्तों विकेट नहीं मिला था, लेकिन दोस्तों ध्यान रखना इन्होंने एक ओवर बॉलिंग किया था और उस ओवर में दोस्तों इनका दो कैच ड्रॉप हो गया था, तो एक इंपॉर्टेंट ऑप्शन रहेंगे, टीम में ट्राई कर सकते हो। दोस्तों आप नीचे आएगा, आपको एन का ऑप्शन मिलेगा। अभी तक दोस्तों इन्होंने टी टेन में पंद्रह मैच खेला है, जिसमें आपको बैटिंग से देखो तो एक सौ बीस रन स्कोर किए। लास्ट मैच में दोस्तों इन्होंने बहुत अच्छा इनिंग खेला था, चौंतीस रन स्कोर किए थे, because दोस्तों लास्ट मैच में इनका बैटिंग ऑर्डर ऊपर किया गया था। फर्स्ट राउंड दोस्तों लास्ट मैच में बैटिंग करने आए थे, तो इस मैच में भी दोस्तों यदि ये फर्स्ट राउंड बैटिंग करने आए तो आप स्मॉल लीग में ट्राई कर सकते हो, because selection percentage high है। बट ग्रैंड लीग में दोस्तों मैं इन्हें नहीं ट्राई करूंगा, नीचे से दोस्तों कैबरी को ट्राई करूंगा, because दोस्तों कैबरी एक ऑलराउंडर प्लेयर है। ध्यान रखना दोस्तों अभी तक टी टेन में इन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया है, तेरह मैच खेले, बैटिंग से आपको एक सौ चौबीस रन स्कोर किए, सभी मैच में दोस्तों आपको सेकेंड राउंड बैटिंग करने आ जाते हैं और साथ ही साथ दोस्तों तेरह मैच में अभी तक आपको बॉलिंग से तेरह विकेट प्रोवाइड कर चुके हैं। लास्ट मैच में दोस्तों डेथ ओवर बॉलिंग करने आए थे, तो दोस्तों देखो सिलेक्शन परसेंटेज काफ़ी कम है, आपके लिए बहुत अच्छे दोस्तों डिफरेंशियल ऑप्शन रहेंगे इस मैच के।
नीचे आओगे दोस्तों आपको एस का ऑप्शन मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ दोस्तों जीएल में ट्राई करना, और वो भी दोस्तों मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ये सभी मैच में ओपन बैटिंग करने आया है। स्मॉल लीग में इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि because दोस्तों रिसेंट परफॉर्मेंस बहुत खराब करा है। फर्स्ट मैच में पाँच रन स्कोर किए थे और सेकंड मैच में तेरह रन स्कोर किए थे। और जानते हो दोस्तों सेकंड मैच में तेरह रन स्कोर करने के लिए इनका दोस्तों दो कैच बहुत ही सिंपल कैच ड्रॉप हो गया था, नहीं तो दोस्तों सेकेंड मैच में भी ये मात्र एक रन ही स्कोर करके आउट हो जाते हैं। तो ग्रैंड लीग में ट्राई करना हो करना, ठीक ना। नीचे आइए दोस्तों आपको ए लोकट का ऑप्शन मिलेगा, ड्रॉप करके ही चलना दोस्तों। रिकॉर्ड बहुत अच्छा नहीं है, अभी तक दो मैच ही खेले टी टेन में, जिसमें दोस्तों एक सिंगल मैच में भी इन्होंने बैटिंग नहीं किया है और बॉलिंग भी देखो तो दो मैच में सिर्फ एक ओवर बॉलिंग किया है और उसमें भी विकेट नहीं मिला है। फिर दोस्तों आप नीचे आइएगा दोस्तों आपको बी जोसफ का ऑप्शन मिलेगा। बी जोसफ यदि दोस्तों टीवीएच की टीम बॉलिंग फर्स्ट करती है ना तभी ट्राई करना, अदरवाइज दोस्तों आप ड्रॉप करके चल सकते हो। रिकॉर्ड दोस्तों बहुत ज़्यादा आउटस्टैंडिंग नहीं है, अभी तक दो मैच ही खेले टी टेन में, जिसमें आपको बैटिंग से पाँच रन ही स्कोर किए, बॉलिंग से दोस्तों आपको दो मैच में देखो तो एक विकेट प्रोवाइड किया और दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग की है। तो दो दोस्तों मैंने आपको ट्रिक बताया है, उसी ट्रिक का दोस्तों आप इनका यूज कर सकते हो ग्रैंड लीग में यदि ट्राई करना है तो। अब बात करें दोस्तों हम लोग ऑलराउंडर सेक्शन से, तो बी लुइस बहुत इंपॉर्टेंट ऑप्शन है। देखो दोस्तों अभी तक उस तरह का इन्होंने परफॉर्मेंस नहीं किया है जैसा दोस्तों इन्होंने लास्ट ईयर किया था, बट स्टिल दोस्तों ध्यान रखना एक ऑलराउंडर प्लेयर है तो टीम में इंपॉर्टेंट रहेंगे। अभी तक चौदह मैच खेले दोस्तों टी टेन में, जिसमें आपको बैटिंग से टू रन स्कोर किए और चौदह मैच में दोस्तों बॉलिंग से आपको तेरह विकेट प्रोवाइड कर चुके हैं। इस टूर्नामेंट के दोस्तों फर्स्ट मैच में टोटली फ्लॉप गए थे, बैटिंग से जीरो रन स्कोर किए थे और बॉलिंग से विकेट नहीं मिला था, लेकिन दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग किए थे। सेकेंड मैच में दोस्तों बैटिंग से एक रन स्कोर किए, बॉलिंग से आपको एक विकेट प्रोवाइड की है। देखो दोस्तों आप ट्राई कर लो, मैं तो यही रिकमेंड करूंगा। और आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो आप कैप्टन बीसी भी कर सकते हो, लास्ट ईयर बहुत अच्छा इनका परफॉर्मेंस था। नीचे आओगे दोस्तों आपको हॉनर का ऑप्शन मिलेगा, उतने खास दोस्तों ऑप्शन नहीं है, रिकॉर्ड बहुत ज़्यादा आउटस्टैंडिंग नहीं है। अभी तक दस मैच खेले टी टेन में, जिसमें दोस्तों आपको मात्र बैटिंग से सिक्सटी सिक्स रन ही स्कोर किया और बॉलिंग से दस मैच में तीन विकेट प्रोवाइड किए। और ऐसे भी देखो तो लास्ट दो मैच से इस टूर्नामेंट में खेल भी नहीं रहे। नीचे आएगा दोस्तों DS calendar wicket taker bowler है दोस्तों, आपको पावर प्ले में विकेट निकाल के देते हैं और सभी मैच में दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग करते हैं। जरूर आप दोस्तों इन्हें टीम में ट्राई कर सकते हो। अभी तक टी टेन का रिकॉर्ड देखो तो ग्यारह मैच खेले जिसमें आपको बारह विकेट प्रोवाइड कर चुके हैं और साथ ही साथ दोस्तों इस टूर्नामेंट के फर्स्ट मैच में ही आपको दो विकेट प्रोवाइड किए थे और सेकेंड मैच में भी आपको दोस्तों एक विकेट प्रोवाइड किए थे। फिर दोस्तों आप नीचे आइएगा दोस्तों आपको के जेम्स का ऑप्शन मिलेगा। के जेम्स दोस्तों स्मॉल लीग में ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे because दोस्तों सिलेक्शन परसेंटेज काफ़ी हाई है और साथ ही साथ दोस्तों आपको सभी मैच में फर्स्ट राउंड बैटिंग करने आते हैं। एक दोस्तों अटैकिंग बैट्समैन है, ध्यान रखना दोस्तों ग्रैंड लीग में आप इनको ड्रॉप करके किसी अदर प्लेयर पर रिस्क ले सकते हो because आपको सभी मैच में देखो तो आपको पचास रन, चालीस रन, तीस रन इस तरह से स्कोर करके नहीं देते हैं। टूर्नामेंट के फर्स्ट मैच में आपको पंद्रह रन स्कोर किए थे, सेकंड मैच में दोस्तों आपको तेईस रन स्कोर किए थे। नीचे आइएगा दोस्तों आपको दुपेनी का ऑप्शन मिलेगा। दोस्तों ये ऐसा बॉलर है ना जो दोस्तों आपको किसी मैच में एक ओवर बॉलिंग करेगा, किसी मैच में दो ओवर बॉलिंग करेगा और किसी मैच में दोस्तों बॉलिंग ही नहीं करता है। तो ऐसे प्लेयर को दोस्तों आप ड्रॉप कर दो स्मॉल लीग में। ग्रैंड लीग में ट्राई भी करना चाहते हो तो ध्यान रखना यदि IRR की टीम दोस्तों बैटिंग फर्स्ट करती है तभी करना। टूर्नामेंट के फर्स्ट मैच में दोस्तों इन्होंने एक सिंगल ओवर भी बॉलिंग नहीं किया था। सेकेंड मैच में दोस्तों इन्होंने दो ओवर बॉलिंग किया, पर दोस्तों उतने खास मुझे नहीं लगे हैं। नीचे आएगा दोस्तों आपको जोसफ का ऑप्शन मिलेगा, इन्हें भी दोस्तों आप ड्रॉप करके चल सकते हो because अभी तक टूर्नामेंट में दो मैच जरूर खेले, लेकिन दोस्तों ध्यान रखना किसी भी मैच में दोस्तों आपको बैटिंग से एक रन भी स्कोर नहीं किए और किसी भी मैच में दोस्तों आपको बॉलिंग से एक ओवर बॉलिंग भी नहीं की है। चलिए अब बात करें दोस्तों हम लोग बैटिंग सेक्शन से, तो एंटोनी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सभी कॉम्बिनेशन में ये बंदा आपके लिए होने चाहिए because आपको बॉलिंग से तो दो ओवर बॉलिंग करता ही है, साथ ही साथ दोस्तों आपको सभी मैच में सेकेंड राउंड बैटिंग करने आ जाते हैं और आपको बैटिंग से भी 10 से 15 रन स्कोर करके दे देंगे। अभी तक रिकॉर्ड देखो तो टी टेन में बहुत अच्छा रिकॉर्ड है, अभी तक ग्यारह मैच खेले जिसमें आपको बैटिंग से 200 रन स्कोर किए और बॉलिंग से दोस्तों आपको ग्यारह मैच में तेरह विकेट प्रोवाइड कर चुके हैं। फिर दोस्तों आप नीचे आओगे तो दोस्तों आपको मैगलोरी का ऑप्शन मिलेगा। मैगलोरी दोस्तों प्लेयर तो अच्छा है, लेकिन अभी तक एक टूर्नामेंट में एक सिंगल मैच भी नहीं खेला है। रिकॉर्ड का दोस्तों बात करें तो टी टेन में अभी तक ग्यारह मैच खेले जिसमें आपको बैटिंग से एक सौ बारह रन प्रोवाइड कर चुके हैं और साथ ही साथ दोस्तों ग्यारह मैच में बॉलिंग से आपको छह विकेट प्रोवाइड कर दिए है। यदि दोस्तों ये खेलते हैं तो मैं तो रिकमेंड करूंगा आप मिनी जीएल ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। नीचे आओगे दोस्तों तो आपको मैसलिन का ऑप्शन मिलेगा। मैसलिन का दोस्तों सिलेक्शन परसेंटेज काफ़ी हाई है, लेकिन दोस्तों इस बंदे का परफॉर्मेंस एवरेज रहा है, ध्यान रखना ये चीज़ का, ठीक ना। टी टेन में अभी तक चौदह मैच जरूर खेले लेकिन मात्र छः विकेट ही प्रोवाइड किए है। इस टूर्नामेंट में ही देखो तो फर्स्ट मैच में एक सिंगल ओवर भी बॉलिंग नहीं किया था, सेकंड मैच में आपको दो ओवर बॉलिंग किए थे और एक विकेट प्रोवाइड किए थे और वो भी दोस्तों लास्ट ओवर में इन्हें मिला था। तो यदि दोस्तों मैकलोई खेलता है ना तो आप इन्हें ड्रॉप करके आप इस पर रिस्क ले सकते हो, यदि नहीं खेलता है तो आप इन्हें को ट्राई करना। नीचे आओगे दोस्तों आपको जेम्स का ऑप्शन मिलेगा। जेम्स दोस्तों ऑफ स्पिन बॉलर है और दोस्तों विकेट टेकर बॉलर है, टीम में जरूर होने चाहिए because दोस्तों आपको सभी मैच में कंसिस्टेंट दो ओवर बॉलिंग करते हैं। रिकॉर्ड भी देखो तो अभी तक टी टेन में दोस्तों बहुत ज़्यादा मैच नहीं खेले, ग्यारह मैच खेले और आपको दोस्तों आठ विकेट प्रोवाइड कर चुके हैं और इस टूर्नामेंट के दोनों ही मैचों में इन्होंने आपको एक एक विकेट प्रोवाइड किया है। नीचे आओगे दोस्तों आपको ए बोल्टन का ऑप्शन मिलेगा। ग्रैंड लीग में दोस्तों इस प्लेयर को जरूर ट्राई कर सकते हो मसलिन के जगह पे, because ये दोस्तों आपको डेथ में बॉलिंग करता है और साथ ही साथ दोस्तों ध्यान रखना बैटिंग भी टॉप ऑर्डर में करने आता है। अभी तक स्टिल बैटिंग से कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं रहा है, लेकिन कभी भी दोस्तों आपको बैटिंग से स्कोर कर सकते हैं because सभी मैच में ये थर्ड राउंड बैटिंग करने आ जाते हैं। फिर दोस्तों आप नीचे आओगे तो नीचे देखो आपको दोस्तों चार ऑप्शन दिख रहा है ये चार प्लेयर का, लेकिन जानते हो ये चार प्लेयर को भी आप ड्रॉप कर दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है because ये चारों में से किसी भी प्लेयर का कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है और किसी ने भी दोस्तों इस टूर्नामेंट में अभी तक कुछ परफॉर्मेंस भी नहीं किया है। चलिए मैं आपको रिकॉर्ड बता देता हूँ। ई मार्क्स दोस्तों अभी तक टी टेन में देखो तो टोटल इन्होंने दस मैच खेले लेकिन मात्र तीन विकेट प्रोवाइड किए और इस टूर्नामेंट में दोस्तों अभी तक एक सिंगल मैच भी नहीं खेले। फिर नीचे आएगा दोस्तों आपको के जेन का ऑप्शन मिलेगा। के जिन भी दोस्तों अभी तक टी टेन में सिर्फ एक मैच खेले जिसमें दोस्तों इन्होंने एक ओवर बॉलिंग किया था, विकेट नहीं मिला था। के फिलिप्स का दोस्तों बात करें तो अभी तक टी टेन में दस मैच खेले लेकिन मात्र आपको तीन विकेट ही प्रोवाइड किए और साथ ही साथ दोस्तों कंसिस्टेंट आपको बहुत ही कम मैच मिलेगा जिसमें आपको दो ओवर बॉलिंग करके देंगे। फिर नीचे आएगा दोस्तों आपको हेनरी का ऑप्शन मिलेगा। हेनरी को भी दोस्तों आप ड्रॉप कर देना because देखो अभी तक टी टेन में एक मैच ही खेले जिसमें दोस्तों इन्होंने आपको एक ओवर बॉलिंग किया था बट विकेट नहीं मिला था। और ऐसे भी देखो तो हैंडी का कुछ डोमेस्टिक रिकॉर्ड भी कुछ खास नहीं है, बारह मैच टी ट्वेंटी में खेले इस साल डोमेस्टिक में, जिसमें दोस्तों आपको मात्र दो विकेट ही प्रोवाइड किए हैं। तो ऊपर दोस्तों जो भी मैंने आपको प्लेयर बताया बस उसी पे आप फोकस करना, नीचे वाले ऑप्शन दोस्तों उतने खास नहीं रहेंगे। हाँ एक दोस्तों वेल्टन को छोड़ के ये प्लेयर पे दोस्तों ग्रैंड लीग में आप रिस्क ले सकते हो। बात करें दोस्तों इस मैच से रिलेटेड कैप्टन बीसी ऑप्शन, तो दोस्तों कैप्टन तो जी पॉप से बेहतर कोई होगा ही नहीं, because दोस्तों आपको ओपन बैटिंग करेंगे और साथ ही साथ दोस्तों आपको दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग करके देते हैं। वाइस कैप्टन के लिए दोस्तों मैं नीचे से अभी बी लुइस के साथ जा रहा हूँ। यदि दोस्तों आप वाइस कैप्टन सेफ जाना चाहते हो तो ऊपर से दोस्तों आप नाट्रम को भी ट्राई कर सकते हो, because दोस्तों ये भी आपको ओपन बैटिंग करेंगे और साथ ही साथ दोस्तों आपको विकेट कीपिंग से एक्स्ट्रा पॉइंट प्रोवाइड करते हैं। मैं दोस्तों लुइस के साथ इसलिए जा रहा हूं क्योंकि लुइस दोस्तों एक ऑलराउंडर प्लेयर है जो दोस्तों आपको दो ओवर बॉलिंग भी करके देते हैं और साथ ही साथ टॉप ऑर्डर में बैटिंग भी करने आते हैं। हाँ मुझे मालूम है रिसेंट परफॉर्मेंस दोस्तों इनका उतना अच्छा नहीं रहा है, इसलिए देखो तो जनता इन्हें ट्राई नहीं कर रही है। जनता दोस्तों स्क्लेंडर के साथ जा रही है, लेकिन दोस्तों स्क्लेंडर आपको सिर्फ और सिर्फ बॉलिंग से पॉइंट देते हैं, ये चीज़ का ध्यान रखना। बैटिंग बहुत ज़्यादा नीचे करने आते हैं और बैटिंग से आपको दोस्तों दस रन भी स्कोर नहीं करेंगे। तो that's why दोस्तों मैं थोड़ा सा डिफरेंट जा रहा हूँ, ध्यान रखिएगा। यदि आप सेफ जाना चाहते हो तो जैसा मैंने बताया आप नाट्रम को ट्राई कर सकते हो। अभी के लिए दोस्तों ये टीम मेरा फाइनल टीम है। हाँ दोस्तों यदि टॉस के बाद इस टीम में से कोई प्लेयर नहीं खेलता है ना तभी दोस्तों मैं चेंजेस करूंगा, और यदि दोस्तों मैं कोई चेंजेस भी करता हूं तो आपको फाइनल कॉम्बिनेशन दोस्तों मैं फिर से टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा। सभी दोस्त टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिएगा, इसका लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा, साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। जाइए दोस्तों टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइए और जो भी मैं फाइनल कॉम्बिनेशन आपको प्रोवाइड करूं इस मैच से रिलेटेड उसी के साथ दोस्तों आप कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना और दोस्तों विन करना। और साथ ही साथ दोस्तों यदि अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों नोटिफिकेशन का घंटी जरूर बजा दीजिएगा, जिससे दोस्तों आने वाले वीडियो का आपको इजीली नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। क्योंकि दोस्तों हम लोग का जो नेक्स्ट वीडियो रहेगा वो दोस्तों इसी टूर्नामेंट का मैच नंबर टू का रहने वाला है, तो बिल्कुल भी दोस्तों मिस नहीं कीजिएगा, ठीक ना। मिलते हैं दोस्तों आप सभी से नेक्स्ट टी टेन के वीडियो में। जय हिंद दोस्तों, टेक केयर, बाय बाय।